नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's vlog पर। मेरे जितने भी एग्लोनिमा के plant मैंने ऑनलाइन लिए थे, आप लोगों को मैंने दिखाया था कि मैंने सबकी रिपोर्टिंग ससमय कंप्लीट कर ली थी रात के समय, इसीलिए वीडियो भी मैंने रात में शूट किया था। और अभी ये सारे एग्लोनिमा के जितने भी मेरे पास plant हैं, ये सब मेरे स्टैंड पर आ चुके हैं और ये पूरा ट्रिपल लेयर का जो स्टैंड है ये एग्लोनिमा के पॉट्स से ही भरा हुआ है। और लगभग इस समय मेरे पास एग्लोनिमा की 23 से 24 वैरायटीज उपलब्ध हैं। बात अगर इन एग्लोनिमा के पौधों की करी जाए तो अभी इनमें से मैक्सिमम plant सिंगल सूट्स में है, इनमें नई ग्रोथ नीचे से निकल के नहीं आई है और अभी आएगी भी कैसे, क्योंकि ज़्यादातर plant अभी पिछले महीनों के दिनों में ही ऐड हुए हैं। खैर, आज की ये वीडियो इस टॉपिक पर है कि अगर हम ज़्यादातर अब हो क्या रहा है कि बहुत सारे लोग किसी के बर्थडे पे या फिर छोटे-मोटे फंक्शंस में, गृह प्रवेश वगैरह पे plants गिफ्ट करते हैं। तो इन मौक़ों पर जो लोग plants गिफ्ट करते हैं उनकी कोशिश ये रहती है कि वो ऐसे पौधे गिफ्ट में दें जो देखने में ना कि खूबसूरत लगें, बल्कि vastu के हिसाब से और देखा जाए तो सकारात्मक ऊर्जा और ढेर सारी खुशियाँ लेकर आएँ वो पौधे अपने साथ घर के अंदर। ऐसा नहीं है कि पौधे जो हैं वो कोई मैजिक करते हैं। मैजिक होता है इनके लुक में, इनके साथ जो एक सकारात्मक वातावरण बनता है उन सारी चीज़ों को लेकर। तो ऐसे पांच पौधों के आप लोगों के नाम आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं, जिन्हें आप ऐसे मौक़ों पर गिफ्ट में दे सकते हैं। महंगे गिफ्ट देने से अच्छा है कि ये खूबसूरत कलरफुल एक जो बंडल ऑफ जॉय आप गिफ्ट करें लोगों को, जिससे सकारात्मक ऊर्जा के साथ साथ खूबसूरती भी निखर के आए। चलिए बिना देरी किए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। इन सब में सबसे पहला पौधा जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, इसे जीजी plant के नाम से जाना जाता है। ये ना कि एक शुभ पौधा है, बल्कि बहुत सारे vastu दोषों को दूर करने वाला भी माना जाता है। इसकी दो वैरायटी मेनली आपको देखने को मिलेंगी, एक ये ग्रीन पत्तों वाली और दूसरी ये डार्क कल, ब्लैक कलर के पत्तों वाली। मेरे पत-, पौधों के पत्ते कुछ जो है आपको डर्टी से दिखाई देंगे, क्योंकि कई दिनों से जब बारिश चल रही होती है तो मैं मिस्टिंग नहीं कर पाता हूँ, जिससे ओवर मॉइस्चर से मेरे पौधे ख़राब ना हो जाएं। तो अभी मैंने पूछा तो इनके पत्तों को, लेकिन इसके पत्ते बहुत ज़्यादा साफ़ नहीं हुए, सूखने के बाद फिर से वैसे हो गए।
और डस्ट वगैरह भी यहाँ बहुत ज़्यादा रहती है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम बनी रहती है। हालांकि आप अगर चाहें तो ये पौधे किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं। हार्डी plant भी है, मतलब अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे आप दे रहे हैं जिसे पौधों के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है, अच्छे से वो केयर नहीं कर पाता है, तो वो भी इस पौधे की बहुत अच्छे से देखभाल कर सकता है। अगला पौधा इस लिस्ट का है मनी plant. जैसा कि इसके नाम में ही मनी लगा हुआ है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है कि इस पौधे के पत्तों से धनाकर्षण बढ़ता है, घर में धन की वृद्धि होती है। ऐसा माना जाता है कि ये पौधा अपने साथ बहुत सारे vastu दोषों का निवारण लेकर आता है। vastu में इसका, इस पौधे का बहुत ज़्यादा महत्व है। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ भी आती हैं। देखिए, ये एंजॉय पोथोज है, ये मार्बल क्वीन है। मेरे पास इसका मंजुला पोथोज है, मार्बल आपका नॉर्मल वाला जो है एंजॉय पोथोज है, ये नियॉन है आपके सामने जो रखा हुआ है। मतलब छः से सात वैरायटीज़ मेरे पास इसकी हैं। और अभी न्यू वन जो मैं, मैंने ऐड किया है ये साटिन पोथोज है। इसके पत्ते ग्रीन और सिल्वर कलर के होते हैं। अभी ग्रोथ तो शुरू कर दिया इसने ठीक ठाक, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा ग्रोथ इसके अंदर नहीं हुई है। तो मनी plant के साथ साथ इस पौधे को पोथोज भी कहा जाता है। आप चाहें तो किसी को भी इस तरीके से छोटा सा पॉट हो और उसमें छोटी सी कटिंग लगाकर, मैं तो सोच रहा हूँ ऐसे छोटे छोटे बॉक्सेस बनाऊँ और बर्थडे वगैरह पे गिफ्ट करने के लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। और ये बहुत तेज़ी के साथ ग्रो भी करता है। जिसे भी देंगे वो आसानी से इसकी केयर भी कर सकता है, क्योंकि ये पानी में भी लग जाता है और मिट्टी में भी लग जाता है। तो अगला पौधा आपका ये मनी plant है। एग्लोनिमा एक ऐसा पौधा जिसे देखते ही आप अंदर से एनर्जी से भर जाएंगे। इनकी जो कलरफुल लीव्स होती हैं वो चेहरे पर आपके एक हैप्पीनेस, एक जॉय लेकर आती हैं। इसकी बहुत सारी वैरायटीज आती हैं, गिनती करने बैठेंगे तो फिर शायद आपकी उंगलियां कम पड़ जाएंगी। नॉर्मली जो ज़्यादातर आप लोग को लोकल नर्सरीज में देखने को मिलेंगी, तो ये वाला जो आपकी वैरायटी है ये एग्लोनिमा स्नो वाइट, ये नैरो लीफ वाला है। इसके अलावा इसके लिए अंदर aglaonema snow white broad leaf भी आता है। तो कोई भी आपको मिल जाए आप इसे अपने गार्डन के अंदर ऐड कर लीजिए। ये लिपस्टिक एग्लोनिमा है, ये पिंक एग्लोनिमा है, पिंक कुछ और भी ऐसे नाम है इसका। तो अभी मेरे पास एग्लोनिमा की लगभग सारी वैरायटीज हो चुकी हैं, शायद कोई ही ऐसी वैरायटी हो जो मेरे पास ना हो।
और बात अगर इस पौधे की करी जाए तो केयर थोड़ी सी माँगता है, बाकी इतनी भी केयर नहीं माँगता। अच्छी मिट्टी बना देंगे और इसकी प्रॉपर सनलाइट एरिया में इसको अगर रखेंगे तो फिर ये पौधा अच्छे से चलता रहता है। और रही बात इस पौधे की, तो इसे कटिंग से लगाकर ढेर सारे नए पौधे भी बनाए जा सकते हैं। इसके बाद जो चौथा पौधा आप लोगों के सामने है, इसे सेंसिवेरिया या स्नेक plant के नाम से जानते हैं। इसकी बहुत खूबसूरत खूबसूरत वैरायटीज आती हैं और इसकी जो डॉप वैरायटी होती है, मुझे तो लगता है ये गिफ्ट में देने के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। ये वाली भी डॉप वैरायटी है। इसके अलावा डॉप में एक दो वैरायटीज और आती हैं। बाकी इसकी सिलेंड्रिकल शेप में आती है। मेरे पास इसके लंबे लंबे पत्तों वाली वेरीगेटेड, नॉन वेरीगेटेड दोनों वैरायटीज हैं। कोई सा भी पौधा आप गिफ्ट कीजिए, ये एक ऐसा पौधा है कि जिसे गार्डनिंग का का खा गा भी ना जानने वाला व्यक्ति भी बहुत आसानी के साथ अपने गार्डन में रखकर केयर कर सकता है। घर में रोशनी नहीं आ रही तब भी ये पौधा आसानी से चल जाएगा। और इस पौधे को बेस्ट air purifier के साथ साथ जो है बेस्ट vastu के हिसाब से भी पौधा माना जाता है। तो आप इस पौधे को भी एज अ गिफ्ट लोगों को दे सकते हैं। इसके बाद इस लिस्ट का जो सबसे आखिरी पौधा है जिसे आप एज अ गिफ्ट दे सकते हैं, छोटा-छोटा बोनजाई भी इसका बन जाता है तो देखने में और भी खूबसूरत लगता है। रेनी सीजन में मेरे ये सारे पौधे ओवर ग्रो कर गए हैं। देखिए ये, ये यहाँ पर देखिए ये, और ये indoor और आउटडोर दोनों अच्छे से चल जाता है। इसमें तो पानी लग रहा है, मुझे लग रहा है ज़्यादा। खैर ये बहुत अच्छा पौधा है, इसे आप एज अ गिफ्ट किसी को भी दे सकते हैं। और vastu के हिसाब से भी और ऐसे भी देखा जाए तो ये पौधा बहुत ही शुभ माना जाता है। गिफ्ट के लिए one of the best option है। तो इस तरीके से आप लोगों ने देखा कि कुछ पौधे ऐसे हैं जिनके अंदर पॉजिटिविटी का भंडार होता है। आप इन पौधों को किसी को भी एज अ गिफ्ट दे सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में जाके बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं आप लोगों से किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.